नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा तरबूज खाने और इसका रस पीने के फ़ायदे। तरबूज खाने से यौन क्षमता बढ़ती है। तरबूज आपकी बॉडी के ब्लड सेल्स पर असर करते हैं और ये हमारी बॉडी के लिए बहुत अच्छा होता है। तरबूज में 90 परसेंट पानी होता है। इसमें प्रोटीन, खनिज लवण, कैल्शियम, फास्फोरस आदि होते हैं। तरबूज को खाना खाने के बाद खाना चाहिए, इसको खाली पेट नहीं खाना चाहिए। तरबूज को खाना खाने के बाद एक से दो घंटे इसको पानी में रखें और उसके बाद इस पर काला नमक डालकर खाने से शरीर को बहुत एनर्जी मिलती है। आप चाहें तो इसका जूस बनाकर भी पी सकते हैं। तरबूज का रस ठंडा होता है जो आपको गर्मी और लू से बचाता है। इसके रस से बॉडी को बहुत एनर्जी मिलती है। तरबूज का रस पीने से हाई ब्लड प्रेशर भी कंट्रोल होता है। जिनको हाई बीपी रहता है उनको तरबूज का रस पीना चाहिए। तरबूज के जूस में काली मिर्च का पाउडर मिलाकर पीने से इसके फायदे दो गुना काम करने लगते हैं। अगर आप अपने वजन को नियंत्रित करना चाहते हैं तो तरबूज का जूस अवश्य पिएं। इससे शरीर में कमजोरी नहीं आएगी और एक्स्ट्रा फैट भी कम हो जाएगा। तरबूज के जूस और काली मिर्च पाउडर को मिलाकर पीने से कैंसर कोशिकाओं को नष्ट करने में मदद मिलती है। चूंकि तरबूज में लाइसोपिन नामक एंटीऑक्सीडेंट होता है जो शरीर की प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत बनाता है। तरबूज में उच्च मात्रा में फॉलेट होता है जो शरीर में रक्त संचार को उचित बनाए रखता है, जिससे अटैक पड़ने की संभावना कम हो जाती है। तरबूज कब्ज को भी ठीक करता है। जिनको गर्मी में सिर दर्द होता है वो भी तरबूज का रस पी सकते हैं। इसको पीने से खाना भी जल्दी डाइजेस्ट हो जाता है। तरबूज का सेवन थकान दूर करता है। तरबूज के जूस को पीने से शरीर में पानी की कमी भी दूर हो जाती है। महिलाओं को विशेष रूप से मासिक धर्म के दौरान जूस को काली मिर्च पाउडर के साथ अवश्य पीना चाहिए। अगर किसी को पीलिया हो गया हो तो आप उसको तरबूज का रस पिलाएं, इससे वो जल्दी ठीक हो जाएगा। जिनको मूत्र में जलन की शिकायत है तो उनको भी तरबूज का सेवन करने से उनका ये रोग ठीक हो जाएगा। तो दोस्तों, ये थी आज की जानकारी। दोस्तों, आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करें और मेरे YouTube channel को सब्सक्राइब करें।